Hello good evening everyone, मैं डॉक्टर swati_sharma english sutraa में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? और आज मैं आप लोगों के लिए जो DSSSB का मैंने आपसे कहा था सिलेबस के अकॉर्डिंग, जैसा मैंने आपको बताया था कि, अ, मैं कुछ जो है आपको इसमें राइटर्स जो है वो करवाने का मैंने कहा, कहा है आप लोगों से, तो वो मैं करवा रही हूँ। और इसके अलावा मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगी कि इसमें एक्चुअली आपको जो प्रिपेयर करना है और जो मैंने, अ, स्टूडेंट्स को प्रिपेयर कराया है, हमारे पास कॉल्स आती हैं कि क्या मैडम जो है आप न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करवाएंगी। तो to tell you the truth, हम मैं जो तैयार करवा रही हूँ, जब से बैच स्टार्ट हुआ था, 16 जनवरी से बैच स्टार्ट हुआ था, और तब से जो है मैंने जब स्टार्ट करा था उसमें जो पहले सिलेबस डला हुआ था उसमें वर्क शेक्सपियर्स वर्क से स्टार्ट हुआ था, मगर मैंने जो स्टार्ट करा था वो ब्रिटिश का एंग्लो सैक्सन से स्टार्ट किया था। उसके बाद मैंने उसमें, अ, राइटर्स जो है वो उसी हिसाब से, जैसे एंग्लो सैक्सन एज से लेकर पूरी मॉडर्न एज तक ब्रिटिश पूरी मैंने पढ़ाई है। और इसके अलावा अब आजकल जो मेरे पास जो नोट्स हमारे जा रहे हैं उसमें पूरी ब्रिटिश है और, अ, अमेरिकन है, इसके अलावा उसमें इंडियन है और एफ्रो अमेरिकन है और ग्रीक एंड रोमन लिटरेचर है। तो, अ, इसके अलावा मैंने उसमें जर्मन वगैरह भी दिया था, लेकिन अब उसकी इतनी आवश्यकता नहीं है। तो मैं जो अब स्टूडेंट्स को करवा रही हूँ, तो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि मैं इस समय जो करवा रही हूँ, अब इंडियन जो है हमारा ख़त्म होके अब इस समय हमारा जो शुरू होगा वो अमेरिकन जो है स्टार्ट करेंगे। तो मैं तो शुरू से ही स्टूडेंट्स को सारी चीज़ करवाती हुई चल रही हूँ। पहली चीज़, अ, बहुत सारे एक्चुअली कई सारी चीज़ें कवर करनी पड़ती हैं, तो आप बहुत सारी चीज़ें जो है देखो, जब बीए में होता है ना तो उसमें होता क्या है कि उसमें एक सेमेस्टर में एक वर्क दे देते हैं, तो वो आपको वही प्रिपेयर करना होता है। लेकिन इसमें हम ये मान के चल रहे हैं कि जैसे एक नेट की तरह तैयार करते हैं तो एक शॉर्ट उसमें जो है राइटर को तैयार किया जाता है, तो मैं वैसे ही तैयार करवा रही हूँ अपने स्टूडेंट्स को। दूसरी चीज़ इसमें यह है कि चूँकि बहुत, काफ़ी कुछ चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें तो हमने स्टूडेंट्स को दी हुई हैं, जो चीज़ें हम लोग ऐड कर रहे हैं वो हम पीडीएफ के माध्यम से स्टूडेंट्स को दे रहे हैं। अ, और जो वो पीडीएफ जैसे अभी तक का जो तक तैयार करवाया वो लग गया, लेकिन आगे जो तैयार होगा वो स्टूडेंट्स को पीडीएफ जो है वो वहाँ मिलेगी, अ, मतलब उनके, अ, बैच में उनको पीडीएफ जो है वो मिल जाती है। तो इसके अलावा मैं गाइडलाइन दे रही हूँ कि आप लोगों को कैसे तैयार करना है। तो भाई कोई भी अगर जैसे कॉल करता है और उसको ये पूछना होता है कि क्या नए सिलेबस के हिसाब से, तो मेरे तो पास तो जब सिलेबस आया भी नहीं था और जो पड़ा हुआ था सिलेबस जब सब जगह जिस तरीके से था, मैंने तो उसमें भी सारी ही चीज़ें जो हैं स्टूडेंट्स को पहले ही मैंने बीड़ा उठा लिया था कि उनको सारी चीज़ जो है वो पढ़ानी है। तो अब उसमें कुछ चीज़ें जो ऐड करी हैं वो है, वो जैसे लिटरेरी थ्योरी एंड क्रिटिसिज्म जो है, क्रिटिसिज्म वाला पार्ट ऐड करा है, और इंडियन में कुछ राइटर्स पढ़ाए हैं, और पेडागॉजी जो है वो करवा रही हूँ कुछ टॉपिक्स पेडागॉजी के, और बाकी जो भी मेरा जो सब्जेक्ट है उसके टॉपिक्स में जहाँ कुछ भी चीज़ ऐड ऑन हो रही है तो वो स्टूडेंट्स को बताती चल रही हूँ। जैसे मैं उनसे बीच बीच में पूछती भी चलती हूँ, देखो ये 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 राइटर्स हमने कवर कर लिए हैं, बाकी ये ये राइटर्स हम लोगों को अभी करने हैं। तो अगर कोई भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है कि तैयारी, अच्छा पहली बात दिमाग में ही आता है क्या हम तैयारी कर लेंगे, देखो ना तुम्हें पता ना मुझे पता कि एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है, फिर भी मान के चलो कि शायद दो तीन महीने हैं, तो दो तीन महीने में ऐसा नहीं है कि कवर करा नहीं जा सकता, आप आराम से कवर कर सकते हो, ठीक है। बाकी वो आपके ऊपर है कि कहीं आप घबरा रहे हो, परेशान हो रहे हो, तो वो आप लोगों के ऊपर है, लेकिन आप कवर कर सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि भाई जैसा सिलेबस दिया हुआ है उसके हिसाब से आप लोग जो है आप प्रिपरेशन शुरू करो। एक गाइडलाइन आपको मिल रही है, जैसे मैं इस समय आप लोगों को यूरोपियन क्लासिकल लिटरेचर बता रही हूँ, तो मैंने उसमें पहले जो करवाया था वो आपको sophocles के बारे में बताया था, आज मैं ovid लेकर आई हूँ। तो इसी तरीके से जो राइटर्स हैं वो आप लोग भी उसमें से निकाल सकते हैं, जो डिटेल्ड सिलेबस दिया हुआ है ना उसके नीचे दे रखे हैं, तो आप राइटर्स करो, ठीक है, तो आप उसमें जो है कर लोगे। तो या जो सिलेक्टेड वन मैं करवा रही हूँ आप देखते जाओ, इनको डिटेल में आपको करना है, थोड़ा बहुत और इनमें एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलाने हैं आप मिला लो, क्वेश्चंस जोड़ने हैं जोड़ लो, तो आप इसमें ये चीज़ कर सकते हो। बाकी जो स्टूडेंट्स जो है चाहते हैं कि भाई हम आ, हमको एक मटेरियल मिल भी जाए और हम मेहनत हम कर लेंगे, बाकी की तैयारी हमको मैम करके दे दें, तो उसके लिए भाई हमारा बैच है DSSSB का, दो बैचेज है, एक एक कंप्लीट वीडियो बैच है, क्योंकि अब लाइव जो है जो पूरा चल रहा है वो तो पॉसिबल नहीं है अब कि मैं रोज़ नया बैच स्टार्ट करूँ, इट इज़ नॉट पॉसिबल. रोज़ नया बैच स्टार्ट करना पॉसिबल नहीं होता। रोज़ नया बैच यार वो स्टार्ट कर सकते हैं जिनको पुराने स्टूडेंट से कोई लेना देना नहीं होता, तो रोज़ नया बैच स्टार्ट नहीं हो सकता है। आपको पूरी चीज़ पीछे की सब चीज़ बहुत अरेंज फॉर्म में लगी हुई है, आपको केवल उनको पढ़ना है, ठीक है। तो ये एक और एक लिटरेचर का लाइव बैच है, लेकिन उसमें भी पिछला बैकअप तो आपको वैसे ही कवर करना होगा। तो इसमें नोट्स वगैरह सब आपको आपके घर पर मिलते हैं। आपको करना क्या है, english SUTRAA का ऐप अगर आपने डाउनलोड किया हुआ है तो स्टोर में जाके देखिए, नहीं किया है तो आप english SUTRAA का ऐप डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है जी। तो चलिए अब मैं आज आप लोगों के लिए जो लेकर आई हूँ वो है, देखिए यहाँ पर कहाँ गया जी, ये रहा। आज मैं जो यूरोपियन क्लासिकल लिटरेचर में ovid, जिनका नाम आपने सुना होगा, जिनका वर्क मेटामॉर्फोसिस के बारे में आप लोगों ने सुन रखा होगा, तो ये सेशन सेकंड जो है वो लेकर आए हैं कि ovid जो है उनके बारे में मैं आज आप लोगों को बताऊंगी। ovid जो है उन्होंने विटी और सोफिस्टिकेटेड लव पोएम्स लिखी हैं। उनको जो है इंग्लिश में उनको ये एक बहुत महान लैटिन पोएट थे। वो एक यानी कि रोमन, रोमन और लैटिन एक ही चीज़ है, तो रोमन पोएट थे जो लैटिन में लिखा करते थे। वो lived during the reigns of Augustus, Augustus के समय में वो थे। He was a contemporary of Virgil and Horace. वो वर्जिल और हॉरेस ये सारे के सारे लैटिन या रोमन पोएट्स हैं, तो ये इनके कंटेम्प्रेरी थे। किसके? वर्जिल एंड हॉरेस के। ovid एक रोमन पोएट थे, ऑगस्टस के समय में थे, और वो कंटेम्प्रेरी किसके थे? वर्जिल और हॉरेस के जो है वो कंटेम्प्रेरी थे। वो बे, बेसिकली वो जाने किसके लिए जाते हैं? मेटामॉर्फोसिस के लिए। मेटामॉर्फोसिस का मतलब क्या होता है? चेंज, परिवर्तन। ये a 15 book continuous mythological narrative written in the metre of epic. ये एपिक के फॉर्म में लिखा है, लेकिन एपिक में क्या होता है कि एक कहानी जो होती है वो एक ही हीरो की कहानी थ्रू आउट चलती है उसके एडवेंचर की, मगर इसमें ना डिफरेंट कहानियां हैं, अलग अलग कहानी, जैसे पिरामिस एंड थिस्बे की कहानी है इसमें, इसमें बहुत सारी कहानियां, अलग अलग कहानियां हैं इसके अंदर, ठीक है। और four collections of love poetry in elegiac couplets. तो इन्होंने जो है एलिजियक कपलेट्स यानी कि कपलेट्स uh, दो दो लाइन का स्टेंजा में लिखा है, especially the Amores and Ars Amatoria, the art of love. <clears throat> The Metamorphosis remains one of the most important sources. Metamorphosis आज के समय पे भी आ, बहुत ही जिसे कहना चाहिए कि विलियम शेक्सपियर ने भी काफ़ी जो उनको इंस्पिरेशन मिली थी मेटामॉर्फोसिस से। और जो पिरामिस एंड थिस्बे की कहानी है तो उसमें जो एक लवर्स का एक बहुत ही सैडन्ड सेपरेशन है, that is seen in Shakespeare's Romeo and Juliet. It means we can say that he was influenced with the Metamorphosis of Ovid. तो ये जो है इसमें कहा जा सकता है, तो मेटामॉर्फोसिस बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है क्लासिकल माइथोलॉजी का। He was the first major Roman poet to begin his career during the reign of Augustus. वो पहले मतलब एक वो पोएट थे जिनको एक पहचान मिली ऑगस्टस के समय में। The Fasti book of days, books of days is a six book Latin poem remained incomplete with calendar structure. Tristia and Epistulae si Ponto are two collections of elegies in the form of complaining letters from his exile. ये एक एलिजीज हैं, लेटर फॉर्म में लिखी गई हैं। उनके जो शॉर्ट वर्क्स हैं, Remedia Amoris, cure of love, the curse poem, Ibis and an advice poem on women's cosmetics. उन्होंने एक लॉस्ट ट्रेजेडी भी लिखी है, मीडिया। हालांकि मीडिया का जो है वो एक लॉस्ट ट्रेजेडी है, मतलब उन्होंने लिखी थी मगर वो अब अब उसका मैनुस्क्रिप्ट खो चुकी है, तो कहा जाता है कि एक लॉस्ट ट्रेजेडी मीडिया उनके द्वारा भी लिखी गई है।
The Heroides और Epistolae Heroideum is a collection of 21, uh, 21 poems in elegiac couplets. Tristia consists of 5 books. And Letters from the Black Sea is a collection of 4 books. Augustus Caesar, भाई क्यों बैनिश किया गया था? ऑगस्टस किसके द्वारा बैनिश किया गया था? ovid को ऑगस्टस सीजर ने बैनिश कर दिया था और वो अज्ञातवास में ही उनकी मृत्यु जो है वो हुई थी। उनकी बहुत ही फेमस पोएम है मेटामॉर्फोसिस, जिसके बारे में हम देखते हैं। ये एक कहानी कहती हुई पोएम है जिसकी शुरुआत होती है कि बिगिनिंग ऑफ की uh, दुनिया के बनने से और उसके दुनिया के creation of the world and ends in Ovid's time. तो केओस से किस प्रकार से दुनिया बनी जो उस, उसके बारे में इसमें इस पोएम में बताया गया है। इसमें गॉड्स एंड हीरोज और गॉड्स और डेटीज के लव अफेयर के बारे में बताया गया है। बहुत सारी कहानियां इसमें से ग्रीक एंड रोमन मैथोलॉजी में से ली गई हैं। ये एक रेनेसांस राइटर्स के लिए एक बहुत ही ज़्यादा एक जैसे कहना चाहिए बहुत ही फेमस जो एक बहुत सोर्स रहा। इस, इसके अलावा अगर आपने टी एस इलियट की वेस्टलैंड पढ़ी है तो उसमें भी दिखाया है कि एक उसमें फिलोमेला की पेंटिंग जो लगी हुई है, वो जो फिलोमेला का जो जो पेंटिंग में जो कहानी कहती हुई पेंटिंग है वो भी मेटामॉर्फोसिस से ही जो है वो लिया गया है। तो ovid जो है कि वॉज द कंटेम्प्रेरी ऑफ, मतलब ये उन्होंने एक ऑगस्टस के समय के वो पोएट थे, वर्जिल के कंटेम्प्रेरी थे, और वो लेकिन इतने फेमस राइटर होने के बावजूद भी ही डाइड इन एग्जाइल। एग्जाइल में उनकी मृत्यु हुई और बहुत उनका जो नाम जाना जाता है वो मेटामॉर्फोसिस के लिए जाना जाता है। ये मेटामॉर्फोसिस के क्वेश्चंस हैं। What is the primary theme of Ovid's Metamorphosis? तो ये देखिए, लव, ट्रांसफॉर्मेशन, वॉर, डेथ। तो अब आप लोगों को इस क्वेश्चन को देखकर इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि भाई क्योंकि क्लासिकल रोमन लिटरेचर पे किस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो आ सकते हैं, वो भी मैंने आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, what is the primary theme of Ovid's Metamorphosis? आप सब परिवर्तन, and that is transformation, that is transformation. क्योंकि पूरी पोएम में ovid ने कहानियां बताई हैं गॉड्स की, हीरोज की, जो अपने फिजिकल या मेटाफोरिकल ट्रांसफॉर्मेशंस करते रहते हैं। तो ये जो है ये this is the theme, that is transformation. Which god is frequently depicted in Metamorphosis manipulating and shaping human destinies? Jupiter, Mars, Neptune या मर्करी। भाई जो कौन से गॉड हैं जो फ्रीक्वेंटली मेटामॉर्फोसिस में दिखाए गए हैं ह्यूमन डेस्टिनी को परिवर्तित करते हुए, यानी कि बदलते हुए? जुपिटर, मार्स, नेपच्यून, मर्करी। और इसका आंसर है, रोमन नेम है इसका Zeus, the gods of God, ठीक है, गॉड ऑफ गॉड्स। तो वो जो है ये आपके जुपिटर, जिन्हें ज्यूज भी कहा जाता है।
इनको दिखाया he is often shown manipulating and shaping human destinies. His action often result in the transformations that are central to the stories within the poem. तो इसमें जो मेन गॉड है जो मैनिपुलेट करते हैं ह्यूमन डेस्टिनी को, that is Jupiter या Zeus. Which character is transformed into a spider by Minerva or Athena as a punishment for her hubris? Hubris मतलब होता है घमंड। लो, डाफ्ने, इको या आर्केन। तो इसका आंसर है, देखिए ये सारी कहानियां जो है ना मेटामॉर्फोसिस में आपको पढ़ने के लिए मिलती हैं। इसका आंसर है that is arcane. और ये जो है आकनी, that is आकनी, उनको मिनर्वा के द्वारा, जो देवी हैं उनके द्वारा उनको ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है स्पाइडर में, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा घमंड करती है कि अपने वीविंग स्किल्स पर, मतलब उसको अपनी बुनाई की कला पर बहुत ज़्यादा घमंड है और वो ये मानती है कि वो गॉड से भी ज़्यादा सुपीरियर, तो that is आर्किनी। और ये देखो, ये मैंने तीनों, ये ट्रांसफॉर्मेशन, इसके बाद जुपिटर या ज्यूज या आकनी या अराकनी ये, और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है इन, ये देखो, ये आप लोगों ने ना, ये आपने अगर शेक्सपियर की जो प्ले है मिडसमर नाइट्स ड्रीम, जिसमें पिरामस एंड थिस्बे जो है वो ग्रुप ऑफ एक्टर्स जो है वो करते हैं और ड्यूक की शादी पर, मगर वो ट्रेजेडी कॉमेडी में बदल जाती है। तो बेसिकली जो वो थीम ली गई है पिरामस एंड थिस्बे की, वो मेटामॉर्फोसिस से ही ली गई है। In which book of Metamorphosis is the story of Pyramus and Thisbe found? तो उसका आंसर है that is book 4। वो बुक 4 से ली गई है उसकी कहानी, जिसमें बहुत ही ट्रैजिक कहानी है मेटामॉर्फोसिस की, ये पिरामस एंड थिस्बे की। ये इसमें दिखाया है कि आ, किस तरीके से आ, एक पहले दोनों जो है थिस्बे मिलने के लिए आती है पिरामस से, और एक लायनस जो है उसके मुंह पे खून लगा होता है, उसको देखकर वो छुप जाती है और वो उसके दुपट्टे से मुंह पोंछती है। पिरामस सोचता है उसकी डेथ हो गई है, तो वो जो है खुद को मार लेता है। जब वो बाहर आती है तो वो भी अपने आप को मार लेती है। सेम स्टोरी हमें रोमियो एंड जूलियट में देखने को मिलती है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि ovid का बहुत ज़्यादा प्रभाव था रेनेसांस राइटर्स पे, and this story is found in book fourth. What is transformed into stone at the end of the story of Niobe? The city, her children, the river या नियोबे? देखिए इसमें नियोबे की कहानी में नियोबे ही स्टोन के रूप में परिवर्तित हो जाती है, क्योंकि वो बहुत घमंडी होती है, वो अपने बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा घमंड करती है और वो अपने आप को कंपेयर करती है लीटो से, वो जो अपोलो और आर्टेमिस की मदर है। तो she compares herself with Leto who is the mother of Apollo, तो इस वजह से उसको ही ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है स्टोन में।
Who is responsible for the transformation of Daphne into a laurel tree? Apollo, Cupid, Jupiter या Daphne's father? Apollo, इसमें अपोलो इज रिस्पॉन्सिबल. डेफने के आ, के लॉरेल ट्री के परि मतलब लॉरेल ट्री के में ट्रांसफॉर्म हो जाने के पीछे कौन है? अपोलो। अपोलो को क्यूपिड का एरो लगता है and he falls in love with Daphne. अब होता क्या है कि जो डेफने है वो प्यार से घृणा करने लगती है, तो वो अपने पिता से जब प्रार्थना करती है तो उसके फादर जो है उसको एक लॉरेल ट्री में ट्रांसफॉर्म कर देते हैं। तो रिस्पॉन्सिबल कौन है? He she is transformed into a laurel tree by her father, मगर उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है Apollo. Which character famously declares, I see and approve better things but follow worse in metamorphosis? ये कौन कहता है? और ये कहता है that is Medea. Medea, Medea की कहानी भी है इसमें, जो मीडिया के इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट को दिखाता हुआ है और उसके रॉन्ग डूइंग्स को बताता हुआ है। The answer is A, Medea. What is the outcome of the contest between Apollo and Pan as judged by King Midas? King Midas की कहानी आपने सुन रखी होगी सभी ने बचपन से, जिसमें वो जिस चीज को हाथ लगाते हैं वो सोने की बन जाती है। तो इसका आंसर देखिए, question number, what is the outcome of the contest between Apollo and Pan as judged by King Midas? तो इसमें ये यहाँ पर ऑप्शंस हैं, Pan is transformed into a reed, Apollo concedes defeat graciously, Midas is turned into gold, Midas ear are turned into donkey's ears. इसका जो आउटकम होता है कि मिडास जो है वो पैन को विनर जो है वो डिक्लेयर कर देते हैं, और इस वजह से as punishment for that Apollo sees as poor judgement he transformed Midas ears into those of a donkey. यानी कि इसका ऑप्शन है डी कि मिडास के कानों को गधे के कानों में बदल दिया जाता है, क्योंकि जब अपोलो और पैन के बीच में एक कॉन्टेस्ट होता है और उसका कॉन्टेस्ट को जो जज करते हैं वो किंग मिडास कहते हैं कि करते हैं, और मिडास जो है वो किसको डिक्लेयर करते हैं? पैन को। इस बात से अपोलो को गुस्सा आ जाता है और अपोलो को ये लगता है कि ये जजमेंट सही नहीं है, इसीलिए वो मिडास के कानों को डंकी के कानों में परिवर्तित कर देते हैं। How does Orpheus ultimately fail in his attempt to bring uh, Eurydice back from the underworld? ये कहानी अगर आपने ऑर्फियस और यूरिडाइसी का एक मिथ मिथ है जिसमें ऑर्फियस से जब शादी करने के लिए यूरिडाइसी आ रही है तो वो जो सांप हैं वो उसकी एड़ी में काट लेते हैं और जब उसकी डेथ हो जाती है she goes to underworld. और वहाँ पर जब उसको ऑर्फियस को कहा जाता है कि वो उसे मतलब जब बहुत प्रार्थना करता है वो जब अंडरवर्ल्ड में जाता है तो उससे कहा जाता है कि जब ठीक है वो तुम्हारे साथ जाएगी जब वो, लेकिन जब तुम ऊपर जाओगे तो पीछे पलट के मत देखना। लेकिन जब वो ऊपर आता है वो पीछे पलट के देख लेता है और वो हमेशा के लिए उसके से बिछड़ जाती है। तो यहाँ पर आ, ये इसका जो मैंने अभी आपको बताया, <clears throat> क्योंकि जो मैंने अभी आपको बताया कि ऑर्फियस एंड यूरिडाइसी की जो कहानी है, how does Orpheus ultimately fail in his attempt, जो उसका सेकंड अटेम्प्ट है, पहली बार तो उसकी डेथ हो जाती है, दूसरी बार उसको मौका मिलता है, लेकिन उससे कहा जाता है पीछे पलट के मत देखना, और वो पीछे पलट के देख लेता है और इस वजह से वो यूरिडाइसी को हमेशा के लिए जो है वो खो देता है। The answer is D, he looks back at Eurydice. What form does Zeus take to abduct Europa? Europa को आ, आ, उसका अपहरण करने के लिए कौन सी फॉर्म जो है वो लेते हैं ज्यूस? तो that is a white bull, a golden shower, a swan and eagle. तो ज्यूस जो है वो वाइट बुल का फॉर्म लेते हैं यूरोपा को एबडक्ट करने के लिए। ये बहुत सारी ट्रांसफॉर्मेशंस में से एक है जो जुपिटर लेते हैं, तो वाइट बुल है इसका आंसर। एक बार टेन के टेन क्वेश्चंस देखेंगे, देखें आपको कितना याद हुआ। तो इसी तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं मेटामॉर्फोसिस में से। Basically what is the primary theme of Ovid's Metamorphosis? अगर आपने सही जवाब दिया तो इसका आंसर है B, that is transformation. Question number two, which god is frequently depicted in Metamorphosis manipulating and shaping human destinies? That is Jupiter या Zeus. Which character is transformed into a spider by Minerva as a punishment for her hubris? And the answer is D. In which book of Metamorphosis is the story of Pyramus and Thisbe found? And that is, yes, that's book fourth. What is transformed into stone at the story of Niobe? Yes, that is D. Who is responsible for the transformation of Daphne into a laurel tree? That's A, Apollo. Which character famously declares, I see and approve better things but follow worse? And that is Medea. What is the outcome of the contest between Apollo and Pan as judged by King Midas? Yes, that's D. Midas' ears are turned into donkey's ears. How does Orpheus ultimately fall in his attempt to bring Eurydice back from the underworld?
That's D, he looks back at Eurydice. What does Jupiter take to abduct Europa? What form does Jupiter take? And that is A, a white bull. तो ये थे कुछ क्वेश्चंस और ये आपको मैंने यहाँ पर बताया है कि किस तरीके से आप चीज़ों को प्रिपेयर कर सकते हैं। That's all for today, और फिर मैं एक नए, अ, उसके साथ गाइडलाइन के साथ आपको मिलती हूँ।